नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे अपने चैनल में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ पालक की पूरी की बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी। तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो को पूरा पूरा देखिएगा। पालक की पूरी बनाना बहुत बहुत आसान होता है और ये खाने में बहुत टेस्टी होती है। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाया जाता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, गेहूँ का आटा लेंगे, उसमें हम डालेंगे हींग। हींग डालने के बाद अजवाइन डाल देंगे थोड़ा सा और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर और फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी नमक। तो नमक जो है वो आप अपने स्वाद के अनुसार ही डालिएगा और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, बस इतने ही मसाले हम इसमें डालेंगे। और अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ ऑयल। ऑयल सिर्फ मोयन के लिए। और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी एक कटोरी भर कर पालक की प्यूरी। जी हाँ, प्यूरी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करिएगा। और उसके बाद हम इसका डो बनाएंगे और ज़रूरत पड़ने पे आप थोड़े से पानी के छींटे डाल दीजिए और बढ़िया सा डो बना लीजिए, जैसा कि आप देख ही सकते हैं। और दोस्तों उसके बाद हम इसके छोटे छोटे से बॉल्स बना के रेडी कर लेंगे। ये देखिए एक साइज़ के बॉल्स हमने बना लिए और अब हम इसे बेलकर तैयार करेंगे। दोस्तों जितनी ज़्यादा पालक की प्यूरी आप यूज़ करेंगे ना, उतनी ही पूड़ियाँ आपकी हेल्दी होंगी और ग्रीन ग्रीन भी बनेंगी। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ऑयल भी गर्म हो चुका है, तो हम अपनी जो बेली हुई पूड़ियाँ हैं वो एक एक करके ऑयल में डालेंगे और इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो आप देख ही सकते हैं जो हमारी पूरी है वो कितनी फूली फूली सी बनी है, राइट। इसी तरीके से हम एक एक करके सारी पूरियाँ डालेंगे और हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। दोस्तों पालक के अंदर बहुत सारा आयरन होता है, विटामिन्स होते हैं और पोटेशियम भी होता है, जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। और आप इसे एक बार तो प्लीज़ ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा। पालक की पूरी की रेसिपी बहुत ही जल्दी से बन जाती है ये और खाने में बहुत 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 टेस्टी भी होती है। तो आप देख लीजिए ये बन गई है फटाफट से। तो अब बस हम इसे सर्व करेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे लगा ली है प्लेट अपनी पालक की पूरी की, जिसे मैंने दही के साथ सर्व किया। आप चाहे तो बूंदी के रायते के साथ, सब्जी के साथ या जिसके साथ आपको खाना उसके साथ सर्व करिए। चाय के साथ भी पूरी बहुत अच्छी लगती है ये। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो please like, share and comment and do subscribe my channel please. Bye bye, take care.